Guys welcome back to my channel Tanni beauty parlour. So friends आज मैं ओपनिंग करने जा रही हूँ एक प्रोडक्ट की जो मैंने नायका से ऑनलाइन परचेज़ किया है। तो चलिए मैं इसकी अनबॉक्सिंग आपके सामने करके दिखाती हूँ और बताती हूँ आपको कि क्या प्राइस था और क्या डिस्काउंट मुझे मिला है। सो, चलिए सबसे पहले मैं आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ। आप देखिए कि कितनी अच्छे से इसकी पैकेजिंग करते हैं ताकि सामान जो है आपका दूर से आता है, गाड़ी में डल के आता है। तो बॉक्सेस को वो लोग इतनी ज़ोर ज़ोर से गाड़ी में डालते हैं, फेंकते हैं। तो आपका जो प्रोडक्ट है वो अंदर ख़राब ना हो, टूटे वूटे नहीं, उसके लिए वो लोग बहुत अच्छे से, बहुत सेफ्टी के साथ प्रोडक्ट को पैक करते हैं। सो, ये मैंने यहाँ साइड से खोल लिया है ताकि मैं आपको अच्छे से दिखा पाऊँ कि पैकेजिंग ये लोग कैसे करते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ये इसके अंदर पेपर आया जिसके अंदर इसका प्राइस वगैरह लिखा होगा। और ये देखिए, इस तरीके से पैक करके इसको बॉक्स में डालते हैं कि कोई भी चीज़ आपकी जो है वो ख़राब ना हो, सही सलामत आप तक पहुँचे। ये अंदर से बॉक्स हो गया है खाली और अब इसके अंदर हैं हमारी नेल पेंट्स। तो चलिए मैं आपको इसे भी एक एक करके ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ओपन हो गया है। और इसकी जो पॉलीथीन है फ्रेंड्स, ये मैं बहुत संभाल के रखने वाली हूँ क्योंकि इसके जो ये ये है ना, ये मुझे फोड़ने में बहुत मज़ा आता है। तो आप में से किस किस को ऐसे मज़ा आता है ना, वो मुझे ज़रूर बताना। बचपन में मैं ऐसा बहुत करते थे, बट मैं अभी भी करती हूँ। तो <laughs> ये देखिए हमारी फ़र्स्ट नेल पेंट। तो ये ना मैंने matt nail paints मंगाई हैं क्योंकि nailextension में हमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और इस टाइम क्योंकि वेडिंग सीज़न है तो ब्राइड्स को nailextension जो चाहिए होता है उसमें वो इस टाइप की नेल पेंट्स मांगते हैं। तो ये मेरे पास ख़त्म हो गई थी इसलिए मैंने मंगाई हैं और आपके साथ मैंने सोचा इसका रिव्यू और डेमो कर दूं ताकि अगर आपको भी मंगानी है, आप भी अच्छी नेल पेंट्स ढूंढ रहे हैं ऐसे वाली जो आपको मार्केट में ईजिली नहीं मिल रही है, तो आप नायका से ऑनलाइन मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स, नायका से आपको हंड्रेड परसेंट रियल सामान मिलेगा, असली प्रोडक्ट ही मिलेगा, नकली के कोई चांस नहीं है। प्लस क्योंकि नायका पे ऑफ भी चल रहा है तो <clears throat> आप इस टाइम अगर सामान मंगाते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। देखिए, ये मैंने दूसरा पैकिंग खोली है, इसमें हमारी टू नेल पेंट्स हैं, उसमें वन थी, इसमें टू है। टोटल मैंने जो है थ्री नेल पेंट्स के शेड मंगाए हैं। तो ये जो है मैंने ब्राइड के पर्पज़ से मंगाए हैं, ब्राइड के लिए भी और नॉन ब्राइड भी, बट मेन मेरे जो माइंड में था वो ये था कि मैं ब्राइड के लिए मंगा रही हूँ। तो ये आप देखिए इसके शेड जो मैंने मंगाए हैं, ये ब्राइड का या तो रेड लहंगा होता है या इस टाइप से थोड़ा सा मैरून और ये पिंक रानी कलर जैसे। तो आप ये देख सकते हैं, ये तीन शेड मैंने नेल पेंट के मंगाए हैं। मेरे नेल्स तो नहीं हैं, बहुत छोटे छोटे हैं क्योंकि मुझे नेल्स खाने की आदत है, बट मैं आपको अपने नेल्स पे लगा के दिखाती हूँ, ठीक है, कि ये शेड कैसे हैं। बाकी आप बड़े बड़े नेल्स पे लगाएंगे तो नेल पेंट्स की जो खूबसूरती है वो दुगनी हो जाती है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा थोड़ा लगा के दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये नेल पेंट दिखा रही हूँ। थोड़ा सा हम इसको शेक कर लेते हैं ताकि अच्छे से मिक्सिंग हो जाए इस तरीके से। और उसके बाद निकाल के एक साइड से इसका एक्स्ट्रा हम इस तरीके से पोंछ लेंगे, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा ओवर ना लग जाए मेरे नेल्स पे। तो ये आप देख सकते हैं मेरी जो नेल है वो बहुत छोटे छोटे, जैसे कि मैंने बताया मैं नेल्स चबा जाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बहुत ही अच्छे से मैट हो जाएगी, सूख के ड्राई जब होगी तो बहुत ही अच्छा ये शेड लगेगा। मेरे नेल्स बहुत छोटे हैं इसलिए मे बी कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छी ना लगे। ये देखिए, इस पर हम डबल कोट करेंगे तो ये डार्क हो जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको सेकंड वाली लगा के दिखाती हूँ। मैं आपको तीनों नेल पेंट लगा के दिखाती हूँ, तब तक जो फर्स्ट वाली है वो ड्राई हो जाएगी। बाकी ये जो नेल पेंट है ना, ये बहुत जल्दी सूख जाती हैं। और मेरे पास तो नेल ड्रायर भी है, मैंने उसका रिव्यू किया हुआ है और आपको डेमो भी करके दिखाया हुआ है। तो आप अगर आप चाहें तो मेरी वीडियो पे देख सकते हैं, अगर आप नेल ड्रायर ख़रीदना चाह रहे हैं तो। बहुत ही अच्छा नेल ड्रायर है वो। तो मैं जो नेल पेंट्स हैं वो उसमें लगा के फटाफट से सुखा लेती हूँ। तो ये दूसरा रेड कलर, ये सब मैंने ब्राइड के मतलब से ही मंगाए हुए हैं। ये देखिए बहुत ही प्यारा रेड कलर है, बट मेरे नेल्स पे उतना खूबसूरत नहीं लग रहा है। मैं एक काम करती हूँ, आपको बड़े नेल्स पे लगा के दिखाती हूँ, ठीक है, तो आपको ज़्यादा समझ आएगा। आपके नेल्स दिखाओ। मैं ना आपको मेरी मम्मा के नेल्स पे दिखाती हूँ, क्योंकि जो मेरी मम्मी के नेल्स हैं ना वो बहुत बड़े बड़े हैं, तो मेरे बहुत छोटे हैं ना, उतना मज़ा नहीं आ रहा, तो इसलिए मैं आपको उस पर दिखाती हूँ। वैसे आप देख सकते हैं ये ड्राई हो गई है, तो बहुत बिल्कुल मैट फिनिश आ गई है इसके ऊपर। जो मैट फिनिश है ना, आजकल गर्ल्स या ब्राइड्स जो रेडी होती हैं ना, उनको मोस्टली यही चाहिए होता है कि हमें मैट फिनिश वाली नेल पेंट चाहिए। तो इसलिए फिर मैंने ये वाले शेड मंगाए हैं जो मेरे पास ख़त्म हो गए थे। ये वाली अभी ड्राई नहीं हुई है, इसमें थोड़ी शाइन है, बट ये वाली ड्राई हो गई है, आप देख सकते हैं बिल्कुल मैट फिनिश दे रही है, इसमें बिल्कुल भी शाइनिंग नहीं आ रही। अभी इसमें शाइनिंग आ रही है ना, इसका मतलब ये ड्राई नहीं हुई है। चलिए मैं अब आपको ममा के नेल्स पे आपको लगा के दिखाती हूँ, है ना। नेल पेंट्स तो बड़े नेल्स पे मज़ा आएगा। वैसे मुझे जब कहीं जाना होता है ना तो मैं फटाफट से वो नकली वाले जो नेल्स है ना वो चिपका लेती हूँ, क्योंकि फिर उसके बिना ना हाथ अच्छा नहीं लगता।
चलिए हम आपको नील पेंट्स लगा के दिखाते हैं। ओके गाइस, तो ये आप देख सकते हैं मेरी जो मम्मा के नेल्स हैं वो कितने बड़े बड़े हैं। और चलिए सबसे फर्स्ट मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ यही वाली नेल पेंट जो फर्स्ट मैंने अपने नेल्स पे लगाई थी। तो आप देखिए कि बड़े नेल्स पे बहुत सुंदर लगती है। तो अगर आपके भी नेल्स बड़े नहीं हैं तो आप भी मेरी तरह आर्टिफिशियल नेल्स ले आइए ताकि आपके हाथ भी खूबसूरत लग सकें। तो ये देखिए मैं फ़र्स्ट नेल पेंट लगा रही हूँ। ये वाला हाथ जो है मेरा उल्टा है तो थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रही है। ये देखिए इस तरीके से ये लगाई है हमने फर्स्ट। तो ये जो इसके ऊपर शाइन आ रही है ना गाइज, ये अभी जैसे ये मैट हो जाएगी ना, सूख के ड्राई हो जाएगी तो ये मैट हो जाएगी, इसकी शाइनिंग जो है वो ख़त्म हो जाएगी। चलिए तब तक मैं दूसरी वाली नेल पेंट लगा के दिखाती हूँ आपको। बहुत ही सुंदर सुंदर कलर हैं और आजकल ये वाली मैट वाली नेल पेंट ही आ, मतलब लगाते हैं सब, फैशन में है, सबको अच्छी लगती है। तो अगर आप भी ये वाली नेल पेंट ढूंढ रहे हैं और आपको नहीं मिल रही है तो गाइज़ आप भी ऑनलाइन नायका से परचेज़ कर सकते हैं। और इस टाइम जो है नायका पे ऑफ भी चल रहा है। ये देखिए आप, ये अब मैंने सेकंड नेल पेंट लगाई है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने ये वाली लगाई है, उसके बाद अभी मैंने ये वाली रेड वाली लगाई है। ओके, आपको अच्छे से दिखाई दे रही होगी। अभी इन दोनों में से एक भी ड्राई नहीं हुई है। फटाफट ये ड्राई हो जाती है, आपको दिख रहा होगा ये वाली जो है ड्राई होनी स्टार्ट हो गई है, इसमें शाइनिंग थोड़ी सी कम हो गई है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ थर्ड वाली, ये इस टाइप की। तो इस टाइप का भी गाइस आपने देखा होगा, ब्राइड्स आजकल लहंगा पहनते हैं, मोस्टली पंजाबी लोग इस टाइप का लहंगा पहनते हैं, इस वाले कलर का। तो अब हम ये लगाएंगे थर्ड थर्ड कलर। ये जितने भी कलर्स हैं ना, ये सभी बहुत खूबसूरत हैं। आप जब इन्हें ला के लगाएंगे ना तो आप खुद मुझे thank you बोलेंगे। ये साइड से मैं इसको रिमूव कर देती हूँ ताकि जो है फिनिशिंग आए अच्छे से, थोड़ा सा फैल गया है ये इस तरीके से। ये देखिए ये थर्ड नंबर का कलर है, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं सारे कलर, आप देख सकते हैं। एक ये वाला शेड है, एक ये रेड है और एक ये पिंकिश में है, थोड़ा सा रानी कलर जिसे बोलते हैं उस टाइप से पिंक कलर है। ये बिल्कुल रेड है, ब्यूटीफुल गर्ल्स जो पसंद करती हैं उस टाइप का रेड। और ये थोड़ा सा आपका मैरून कलर आ जाता है। आ, ये देखिए इसमें फ़र्क है बट मेरे ख्याल से उतना ज़्यादा नहीं शो हो रहा है। दोनों ही रेड लग रही हैं बट ये मैरून है और ये रेड है। और ये वाली आप देखिए इस पर मैट फिनिश आने लगी है क्योंकि ये सूख गई है। ये अब उतना शाइन नहीं कर रही है जितना कि ये वाली शाइन कर रही है। तो जैसे ये तीनों मैट हो जाएंगी, बिल्कुल ड्राई हो जाएंगी, मैं आपको दिखाऊंगी। तब तक के लिए दो मिनट के लिए आप कर लीजिए वेट। तो गाइज़ ये आप देखिए, ये जब नेल पेंट्स हमारी ड्राई हो गई हैं, तो ये कुछ इस तरीके से लग रही है कि नीचे से जो हमारा नेल्स है ना वो भी शो हो रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक कोट और लगाएंगे तो डबल कोट हो जाएगा। ये नीचे का जो आपका नेल्स है वो शो नहीं होगा और नेल पेंट भी जो है डार्क कलर आ जाएगा। जैसा कि आपके, आपको ये बॉटल का कलर नज़र आना है डार्क, बिल्कुल इस तरीके से ये डार्क हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम इसके ऊपर एक बार एक एक कोट और लगा लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट हमने लगाई थी पिंक वाली नेल पेंट, तो सबसे पहले मैं पिंक वाली नेल पेंट पे ही लगाऊंगी क्योंकि उसी हिसाब से एक के बाद एक ड्राई हुई है। ये देखिए अब मैं दोबारा से पिंक वाले नेल पे दोबारा से नेल पेंट लगा रही हूँ इस वाले पे। ये हमने दोबारा से इसके ऊपर लगाई है। तो अब जो हमारा सच में जो कलर हमें चाहिए था, जो इस नेल पेंट में है, वही कलर अब हमें दिखाई देगा। अभी जो हमने फर्स्ट लगाई थी वो थोड़ा लाइट था, तो उससे हमारा नीचे का नेल्स जो है वो शो हो रहा था और कलर वैसा नहीं दिख रहा था जैसा कि हमें चाहिए था। तो अब हम लगाएंगे इसके बाद हमारा रेड कलर, ठीक है। तो ये हमने पिंक लगाया था और अब हम इसके बाद यहाँ पर रेड कलर लगा रहे हैं इसके ऊपर। ये हम सबके ऊपर डबल कोटिंग करेंगे। ये देखिए ये मैंने इसके ऊपर भी लगा दिया है। तो अब जो ये रियल है हमारे कलर वही हमें दिख रहे हैं। और अब सबसे लास्ट में हमारा रह गया ये मैरून शेड, तो चलिए हम इसे भी लगा लेते हैं फटाफट। नेल पेंट लगाने से पहले हमेशा गाइस शेक कर लेना चाहिए, तो वो ज़्यादा बेटर रहता है, ताकि जो है शेड हमेशा हमारा अच्छा लग पाए इक्वल। ये देखिए अब इसके ऊपर मैंने नेल पेंट लगा दी है, तो अब इसका कलर हमें मैरून अच्छे से नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये अब आप देखेंगे शेड तो आपको रेड और मैरून में भी फ़र्क नज़र आ रहा होगा, है ना। ये जो है हमारा डार्क मैरून है और ये रेड है। ये जो है हमारा एक टमाटरी रेड जिसे हम कहते हैं ना, ब्लड रेड उस टाइप से है, और ये हमारा मैरून है और ये है पिंक कलर। तो ये तीनों शेड ऐसे हैं जिसमें आजकल जो है ब्राइड जो लहंगे परचेज़ करती हैं वो इन तीनों में से एक एक शेड होता है। तो इसीलिए ये वाले नेल पेंट्स के शेड मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ। नेल्स, nailextension में बहुत काम आते हैं इस टाइम पे, क्योंकि ब्राइडल बुकिंग चल रही है, मेकअप्स चल रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं शेड बहुत ही प्यारे हैं, बट ये जो है अभी ड्राई नहीं हुए हैं। तो एक बार हम वेट कर लेते हैं कि ये अच्छे से ड्राई हो जाए और आपको जो है अच्छा हमारा जो रिज़ल्ट है वो रियल वाला रिज़ल्ट मिल सके कि एक्चुअली ये नेल पेंट है कैसी और ये कैसी सूखने के बाद लगती हैं। तो चलिए दो मिनट का हम यहाँ ब्रेक ले लेते हैं। गाइस मैं आपको एक बार ये सारी नेल पेंट्स दिखा देती हूँ जो मैंने अभी यूज़ की हैं और आपको बता देती हूँ इनका प्राइस मुझे क्या पड़ा है। तो ये आप देखिए, ये वाले तीन शेड मैंने आपको दिखाए हैं।
ठीक है? और एक ये वाला टॉप कोट जो मैंने लगाया है, ये तो मुझे नेल ड्रायर के साथ जब मैं एक्सटेंशन का सामान लाई थी उस टाइम पे मिली थी तो ये टू फिफ्टी की वन है। बट ये मैंने नायका से ऑनलाइन परचेज़ की है तो मुझे ये one nail paint one sixty nine की मिली है। मतलब वन सिक्सटी नाइन इसका प्राइस है, बट नायका पे ऑफ़ चल रहा है तो अगर आपको भी ये और सस्ती चाहिए और कम प्राइस में मिल रही है तो फटाफट से आप ले लीजिए। नायका पे चल रहा है गाइस फिफ्टी परसेंट इस time off, fifty to twenty percent off चल रहा है। तो ये मुझे उसी में ऑफ़ प्राइस में मिली है वन सिक्सटी नाइन से कम में। तो अगर आपको भी लेनी है, और भी अच्छी अच्छी नेल पेंट्स हैं, ये मैट हैं, इसके अलावा भी हैं, अगर आपको मैट नहीं चाहिए तो वो भी हैं, तो आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ आप ये देख सकते हैं, ये जो हमारी नेल पेंट्स हैं ये बिल्कुल ड्राई हो चुकी हैं, मैट हो चुकी है, मैट फिनिश आ चुकी है इसके ऊपर। ये आप देखिए बिल्कुल, ये हमारी पिंक वाली आपको दिख रही होगी, इस पर मैट फिनिश। ये देखिए सारी जो नेल पेंट्स हैं हमारी उस पर मैट फिनिश आ चुकी है। तो गाइज़ कई बार क्या होता है, हम जब ये नेल पेंट लगाते हैं ना, वैसे तो आजकल यही चल रही है, सब लोग यही पसंद करते हैं, बट कई बार हम जब ये शेड लगा लेते हैं तो काफ़ी लोगों को ये पसंद नहीं आती है, क्योंकि ये सूखने के बाद बहुत ज़्यादा मैट फिनिश देती हैं और बिल्कुल जो इसकी शाइन है वो ख़त्म हो गई है। तो मेरे लिए तो ये बहुत अच्छी है, मुझे तो इस टाइप से matt nail paint बहुत पसंद है। बट जैसे कि मैंने कहा कुछ लोगों को पसंद नहीं है, तो मेरी मम्मा को भी ये मैट फिनिश जो है बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, उन्हें लगा कि एकदम शाइनिंग शाइनिंग होनी चाहिए। तो अव्वल तो अगर आपको ये वाली नेल पेंट्स इस इस टाइप से लगानी है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो मैं आपको दूसरा जो ऑप्शन दिखा रही हूँ, मेरी ये वाली नेल पेंट है, ये भी टू फिफ्टी की है गाइज़, ये ओनली वन नेल पेंट है, तो ये nailextension एक्सटेंशन के टाइम में लाई थी। तो ये जो है टू फिफ्टी की एक नेल पेंट है, ये टॉप कोट है, तो मैं आपको इसके ऊपर ये लगा के दिखा रही हूँ। ये जो है थोड़ी सी थिक होती है ये वाली नेल पेंट, तो ये आपको ड्रायर में ही सुखानी पड़ती है। तो ये देखिए, अगर ये जो पिंक ये वाली ये वाली फिंगर है ड्राई लग रही है ना आपको ये वाली, तो अगर ये आपको ऐसे अच्छी ना लगे, आपको क्लाइंट बोले या आप घर में खुद से ट्राई कर रहे हैं और आपको लगे यार ये तो बहुत ज़्यादा ही मैट हो गई, तो आप इस तरीके से इस पर एक शाइनिंग वाली ट्रांसपेरेंट जो हमारी नेल पेंट है वो भी लगा सकते हैं। ये देखिए, तो ये आपकी इस तरीके से शाइन करने लगेगी। तो अगर आपको इस टाइप से मैट फिनिश नहीं चाहिए, ये वाली फिनिश आपको अच्छी नहीं लग रही है नेल पेंट सूखने के बाद, तो आप इस पर ऐसे ट्रांसपेरेंट वाली शाइनिंग वाली नेल पेंट लगा सकते हैं। तो ये जब सूख जाएगी तो ये बहुत अच्छी शाइन देगी, फिर ये मैट फिनिश नहीं देगी। ये देखिए, मैं इस तरीके से आपको सब पे लगा के दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस पे लगाई है, इस पे लगाई है, ये देखिए कितनी अच्छी शाइन आ रही है, और अभी इस पे हमने नहीं लगाई है। तो ये वाली देखिए, ये आपकी मैट फिनिश और ये कितनी अच्छी इस पे आ रही है शाइन। ठीक है, तो अगर आपको मैट फिनिश पसंद नहीं है या आपके क्लाइंट को मैट फिनिश पसंद नहीं है तो आप इस टाइप से ये शाइनिंग वाली नेल पेंट लगा सकते हैं। ये टॉप कोट ऊपर से बहुत ही अच्छी इससे जो है शाइन आएगी नेल पेंट पे। ठीक है, तो ये अब मैं सब पे लगा देती हूँ। मम्मा ने सब नेल पेंट सारे नेल्स पे लगा ली थी, ये मैरून वाली उन्हें बहुत पसंद आई है।
ये देखिए इस पर और अब हम छोटी वाली फिंगर हमारी रह गई है, उस पर भी लगा लेते हैं। ओके तो अगर आपको मैट फिनिश वाली नील पेंट नहीं चाहिए, वो जो अभी हमने लगाई थी तो आप इस टाइप से लगा सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर हाथ हो गया है, कितनी सुंदर लग रही है हमारी नेल पेंट्स, हमारी नेल पेंट्स के शेड, है ना, बहुत ही वाव लग रहे हैं। तो गाइज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इनमें से कौन सा शेड आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, इनमें से आपका फेवरेट कौन सा है। मेरा फेवरेट तो ये पिंक वाला है और मम्मा को पसंद आया ये मैरून वाला। तो आपको कौन सा पसंद आया आप ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और मेरी वीडियो को कीजिए शेयर, ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए लाइक। आप मेरी और वीडियोज़ भी देख सकते हैं, मैंने जितने भी वीडियोज़ डाली हैं वो सब भी आपके लिए बहुत ही अच्छी हैं, यूज़फुल हैं। तो यूज़फुल हैं। तो चलिए मिलते हैं हमारी नई वीडियोज़ में। बाय।